हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम हिंदी व्याकरण का आपका फर्स्ट चैप्टर, पहला पाठ शुरू करने जा रहे हैं। पहले पाठ का नाम है आपका संज्ञा, जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? नाउन। तो फर्स्ट चैप्टर आपका क्या है? संज्ञा। तो चलिए समझते हैं संज्ञा क्या है। संज्ञा किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। क्या पढ़ी हमने परिभाषा? किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे हम उदाहरण से समझें इसे, प्राणी, हमने पहली चीज़ क्या पढ़ी? प्राणी। प्राणी में क्या? मोहन, मनुष्य, स्त्री, घोड़ा, हाथी, ये सब प्राणी हैं, जीव है, तो ये सब इसके उदाहरण हो गए। फिर हमने पढ़ा वस्तु। वस्तु में हम क्या ले सकते हैं? कलम, मेज, पुस्तक, कुर्सी, दवात आदि। उसके बाद हमने क्या पढ़ा? स्थान। स्थान में शहर, गांव, जो भी होता है, जयपुर, गांव, नगर, दिल्ली, जोधपुर आदि, ये सब क्या है? जगह के उदाहरण हैं। उसके बाद हमने पढ़ा भाव के नाम को। अब भाव समझिए, भाव क्या होता है? भाव का मतलब होता है जैसे मिठास, गर्मी, दया, गुस्सा, क्रोध, बचपन, ये सब क्या है? भाव। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो क्या कहलाती हैं? संज्ञा कहलाती है। हमने पढ़ा कि किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो अब आपको समझ में आ गया संज्ञा क्या हुआ? प्राणी भी जैसे कि मोहन, राम, श्याम, वस्तु मेज, पुस्तक, कुर्सी, पेन, स्थान जयपुर, गांव, शहर, दिल्ली, भाव गर्मी, मीठा, क्रोध, गुस्सा, ये सब भाव हो गया। तो परिभाषा समझ में आने के बाद हम देखते हैं प्रकार। संज्ञा के प्रकार। संज्ञा के प्रकार होते हैं तीन। संज्ञा के तीन प्रकार, संज्ञा तीन प्रकार की होती है। पहला हो गया व्यक्तिवाचक संज्ञा। फर्स्ट क्या है हमारा? व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिस शब्द से, अब परिभाषा देखिए व्यक्तिवाचक की, जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु का बोध होता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। हमने कहा किसी व्यक्ति विशेष का, स्थान विशेष का या वस्तु का बोध हो उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे राकेश, राधा, उदयपुर, हिमालय, जलेबी, ताजमहल आदि। तो ये सारी संज्ञाएं किसमें आ गई? व्यक्तिवाचक में, क्योंकि इससे हमें एक व्यक्ति विशेष का, वस्तु विशेष का पता चल रहा है। दूसरा है हमारा संज्ञा का प्रकार जातिवाचक। संज्ञा का दूसरा प्रकार क्या है? जातिवाचक। जिस शब्द से किसी जाति के सभी प्राणियों या पदार्थों का बोध होता है उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे हमने कहा लड़का, तब इसमें राम भी आ गया, मोहन भी आ गया, श्याम भी आ गया, तो लड़का एक जाति हो गई यहाँ पर। हमने कहा पहाड़, पहाड़ जो सारे पहाड़ हैं, हिमालय भी हो गया और दूसरे जो पहाड़ है वो भी उसमें आ गए। हमने कहा नदी, तो सारी नदियाँ आ गई, जैसे कि गंगा, यमुना, जमुना, ये सब किसमें आ गई? नदी में। हमने कहा पुस्तक, हमने कहा पुस्तक, तो पुस्तक में इंग्लिश की बुक भी है, हिंदी की बुक भी है। हमने कहा फल, इसमें केला, सेब, अनार। हमने कहा पशु, पशु में क्या आ गया? इसमें गाय, घोड़ा, ऊँट, बैल सभी आ गए। हमने कहा मिठाई, मिठाई में लड्डू, इमरती, जलेबी जो भी है सब आ गया। तो ये एक जाति विशेष, जिस शब्द से किसी जाति के प्राणियों या पदार्थों का बोध होता है उसे हम क्या कहते हैं? जातिवाचक संज्ञा। संज्ञा का तीसरा प्रकार है हमारे पास भाववाचक। कौन सा है? भाववाचक। परिभाषा देखिए, जिस शब्द से किसी प्राणी या पदार्थ के भाव, गुण, स्वभाव आदि का बोध होता है। बोध का मतलब ज्ञान, बोध का मतलब ज्ञान या पता चलता है, उसे हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि वीरता, तो उसके गुण का पता चल रहा है किसी व्यक्ति के। हमने कहा राम बहुत वीर है, तो वीरता उसका गुण है। बचपन, मिठास, खुशी, मैं बहुत खुश हूँ, तो खुश क्या हो गया? भाव हो गया। खुशी क्या हो गया? भाव हो गया। क्रोध, श्याम बहुत क्रोधित है, तो क्रोध उसका भाव हो गया। प्रेम, ये सब क्या है? भाववाचक संज्ञा। जिस शब्द से किसी प्राणी या पदार्थ के गुण, भाव या स्वभाव का पता चलता है तो हम उसे कहते हैं भाववाचक संज्ञा। तो ये हमारा आज का चैप्टर फिनिश हो गया। तो हम एक बार रिपीट कर लें संज्ञा की परिभाषा और संज्ञा के प्रकार। तो संज्ञा के प्रकार आप देखिए, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और, और क्या हो गया? भाववाचक। तो तीन हमें संज्ञा के प्रकार यहाँ पे पता लग गया। तो स्टूडेंट्स, आप इस वीडियो को देखने के बाद संज्ञा की परिभाषा और उसके प्रकारों की परिभाषा याद करेंगे और इसके साथ जो वर्कशीट आपको भेजी जा रही है वो हिंदी व्याकरण की कॉपी में करेंगे। Okay, thank you.